स्वागत है आपका मिंगल ग्राफिक डिजाइन्स में, प्रैक्टिस के साथ अभी तक आपने बहुत कुछ क्रेट किया होगा, अपने जो लेशन्स है इलेश्टर के उसमें भी काफी कुछ अभी नया आ गया है, भूब आपने वो सारे लेशन्स देखे हैं, लेटेश्ट जो मैंने दिखाया था, वो था बिलियाड्स वाल, उसकी बाद आज फीर हम कुछ नया क्रेट करने बाले है, बहुत ही सिंपल होगा, लेकिन उसमें कुछ आप्शन से, कुछ टेक्निक से, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ओके, तो हम आज क्रेट करेंगे वाल क्लोक, वाल कलोक बहुत टैप्स करेते हैं, लेकिन हम यहाँ पे एक छिंपल डाट क्रेंगे तो वाल क्लोक क्रेट करने के लिए%, यहीं किसी रेफरेंश की यहाँ पर जरूरत नहीं है, हम ऐसी इसे बना देंगे, बहुत ही सिंपल स्टेल के साथ, तो हमें यहाँ पर लगेगा एक blank layer जो already अपने पास ready है और first tool जो हम यहाँ पर लेंगे वो लेंगे ellipse tool इसका shortcut है ellipse tool को मैं select कर रहा हूँ और एक first इसका जो circle है यहाँ पर मैं draw कर देता हूँ इसे मैं यहाँ पर सिर्फ outline रख रहा हूँ कि इसका thickness outline का जो होगा वो three कि currently three रखो आप बाद में इसको बढ़ा सकते हो यह तो आपको इसको ऐसी पहले 10 देना है तो 10 देदो depends आपका hardboard कितना बढ़ा है यह हो गया इसका first circle और first step इसकी बाद यह गया wall clock का outer circle हमें इस wall clock को थोड़ा सा एक effect देना है ताकि वो लगे वो glass के अंदर है कैसे वह आपको मैं अभी दिखा देता हूँ इसी circle को select करो Ctrl C और Ctrl F करो और इस circle को नया color देता हूँ यहाँ पर आभी आपके पास दो circle से ओके अपने copy करके Ctrl F किया था यह वो green circle है अभी इसे मैं alt press करके shift hold रखके यहाँ पर ऐसे drag करता हूँ तो drag करने के बाद मैं shift को hold रखूंगा और इन दोनो green circles को मैं group कर रहा हूँ और थोड़ा सा इसे चोटा कर देता हूँ ऐसे कुछ यहाँ पर देखो मैं zoom में आपको दिखा देता हूँ मैं exactly करके आ रहा हूँ इसका thickness जो है currently थोड़ा सा कम कर देता हूँ यहाँ पर मुझे gap पता चलेगा मैं ungroup कर रहा हूँ इसे और इसे थोड़ा सा shift पकड़ गए ऐसे लेके जाता हूँ I think यह perfect है तो कुछ इतने gap में मैंने circles create किये है वो क्यों create किये है वो यहाँ पर देख लो अभी इन दोनों circles को जो green circles है और pathfinder में जाके यहाँ पर divide जो है वह मैं click कर रहा हूँ पिर right click और ungroup control shift G ungroup करने के बाद जहां के जो circles है वो मैं delete कर रहा हूँ अभी मेरे पास इतना ही पार्ट है इसका फोड़ा सा zoom out में देख लो यह हो गया मेरा इतना पार्ट इसे मैं flip करूंगा इसका outline जो है वो फिल में convert करूंगा यहां से और इसे में देदूंगा एक black color या फिर एक light gray color यह एक 3D effect हो गया मेरा इसे हम बाग में देख लेते हैं यह कैसे दिखेगा पहले हम पूरा wall clock create करते हैं तो उसका effect जो है वो आपको पता चलेगा कि वो मैंने Q किया है इसके बाद हम create करेंगे इसके जो lines रहते हैं मतलब minutes के जो dash रहते हैं चोटे-चोटे 60 minutes 60 dash line या straight line जैसा भी है वो हम अभी create करेंगे next tool अपना है वो है line segment tool line segment tool ऐसे मैं draw कर रहा हूं यहां पर और इसे कोई color फिलाल नहीं है इसे मैं color दे देता हूं black RGB color और currently इसका मैं जो width है thickness line का वो 3 रख रहा हूं और इस black color को भी मैं इतना black नहीं रखूंगा swatches में जाके कुछ shades है थोड़े से हलके जैसे कि यह इसे में select करता हूं और यहां पर रख देता हूं ताकि वो बहुत ज्यादा sharp न लगे तो अभी हमें क्या करना है अभी हमें ऐसे 60 lines create करने है lines पहले चाहिए तो आप थोड़ा सा decide करो इतने height का चाहिए थोड़ा सा छोटा चाहिए तो छोटा रख दो 60 lines ऐसे create करने के लिए हमें एक additional circle लगेगा copy करो इस circle को यह जो big circle है और ctrl c और ctrl f और इसको alt and shift पकड़के थोड़ा सा इसा बढ़ा रखो इसका अलग color दे दो point size आप कितना भी रखो इसका कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यह सिर्फ एक support के लिए मैंने create किया यह circle अभी इस circle को लेके और इस dash को लेके हम group करेंगे मैंने इसे group किया है group करने के बाद यहाँ पर जो rotate tool है toolbox में इससे double click करो और 60 divided by यहाँ पर मैं कर रहा हूँ 60 यह देखो ओके तो 60 डैस लेंच ही है 360 अपना जो पूरा circle रहता है उसको हम 60 के साथ divide करेंगे और मुझे click करना है copy पे okay पे click मत करो copy पे हम click करेंगे copy अभी हम keyboard पे control प्रेस करके रखेंगे और सिर्फ d को जो है वह हम press करते जाएंगे आप प्रेस भी करके रखोगे तो कुछ ऐसे आएगा लेकिन याद रखना हमें 60 से ज्यादा नहीं चाहिए exactly 60 चाहिए अभी आप इसे अगर count भी करोगे यह exact 60 डैश लाइन यहाँ पी आगे अभी पिंक सर्कल जो है उसके हमें कोई जूरत नहीं है इसे एक selection टूल ले लो ऐसे राग करो और दो बार डिलीट प्रेस करो डिलीट एंड डिलीट डैश लाइन यहाँ पर अपने हो गए इसे हम सिलेक्ट करके ग्रूप करके रखते सेम फिल एंड श्ट्रोक एक ग्रूप इसका बना दो ताकि इसको अगर वो कलर भी करना है तो आप इसली कर सकते हो तो अपसे पहले आप यहाँ एक नंबर टाइप करो यहाँ पर टाइप कर रहा हो 12 और इसका जो फॉंट है वह में रख रहा हो 48 या 60 60 रखता हो डिपेंट से अपना ब्लॉक इतना बड़ा है इसकी हिसाब से आप अपना फॉंट से रखते हो यह जो फॉंट है जो 12 नंबर है इससे में अलाइन करूंगा सेंटर में इस सरकल के साथ इसके बाद हमें क्या करना है फिर से अभी हमें कुछ कॉपी बनाने है नंबर की क्योंकि सिर्फ ट्वेल नंबर यहाँ पर रखके मतलब नहीं है 12 के बाद 1234 इसे 11 तक हमें नंबर करें तो अगें मैं एक सरकल यहाँ पर क्रेट कर रहा हूं कंट्रोल सी कंट्रोल एफ ऐसे इसे एक अलग कलर दे दे दो और इस ट्वेल नंबर को और इस नए सरकल को मैं सिलेक करके इसे ग्रूप कर देता हूं अगें यहाँ पर टूल बॉक्स में रोटेट टूल को मैं डवल क्लिक कर रहा हूं 360 डिवाइड बाई मुझे करना है 12 यहाँ जूम में देख लो यह हो गया 12 और यहाँ पर भी मुझे कॉपी पर ही क्लिक करना है मैं कंट्रोल डी कंट्रोल डी प्रेस करते जा रहा हूं यह होगे मेरे नंबर्स लेकिन यहाँ पर अभी एक दिक्कत है वो हम सॉल्फ कर देंगे सबसे पहला यह जो पिंक सरकल है बाहर का वो डिरेक्ट से उल्फ करो से डिलिट करो डिलिट एंड टिलेक्ट गो यह नंबर्स जो है वो स्ट्रेट नहीं है से आप स्ट्रेट करो स्मार्ट गाय . आपको डाइटिल्ट करेगा कि आपका नंबर कैसे त्टिल्ट mily रोटेट होगा मैं अभी कोई भिटान प्रेस नहीं कर रहा हूँ मैं simply mouse से इसे ऐसे ड्रैक करता हो यह दो को smart guides मुझे guide कर रहा है जो pink के line से मुझे guide कर रहा है कि आपका जो box है जो bounding box उस text का वो perfectly align हुआ है की नहीं straight हुआ है की नहीं ऐसे ही करके मैं सारे boxes को इसे straight कर दोंगा one by one सारे numbers को quickly यहाँ पर कर देंगे कोई number completely अगर 90 degree rotation में है upshift press करो तो वो quickly ऐसे rotate हो जाएगा अगर 90 degree कोई है तो ही यह 90 degree नहीं है इसे हम manually ऐसा करेंगे smart guides को on करना भूलना नहीं है वन्ना आपका जो rotation है वो गलत हो सकता है कि फोड़ा भी अगर tilt हुआ तो वो एक particular number या कुछ और numbers बहुत odd लगेंगे इस सारे numbers हम tilt कर देंगे लेकिन इसे हमें rename करना होगा इन सबको सबसे पहला मैं select कर देता हूँ और यहाँ पर देखो एक दिक्कत यह हो गई है कि यहाँ पर जो alignment इसका रखा था वो था left अभी हमें करना है उसे middle align, middle align करने की बाद शाय थोड़ा सा इसा हिल जाए लेकिन इसमें भी कोई problem नहीं है ग्रूप करो और circle के साथ इसे align कर दो इसको आपको manual adjustment अगर कोई करना है तो बाद में कर सकते हो इसको ungroup रखो या तो group रखा तो भी चलेगा हम यहाँ पर आभी लेना है text tool text tool पर मुझे type करके क्या करना है इन सारे numbers को मुझे modify करना है तो simply मैं text tool इसमें click कर रहा हूँ और one इसमें click कर रहा हूँ यह हो गया 3,4,5,6,7,8,9,10 और यह last 11 अपने सारे numbers भी यहाँ पर आगे तिर इसके बाद हम एक थोड़ा सा change करेंगे इन dash line के साथ यहाँ पर जो main dash line है 4 dash line वो कॉन से 12 number का एक होगा 3 के लिए एक 6 और एक 9 के लिए यह 4 dash line हम थोड़ा सा अलग रखेंगे तो direct selection tool लेलो इसे select करो और shift hold रखके इसको थोड़ा सा ऐसा बढ़ा कर दो या तो फिर अगर ऐसा नहीं भी करना है तो आपको simply क्या करना पड़ेगा stroke में जाके इसका stroke का जो size है उसे थोड़ा सा बढ़ा कर दो या तो 10 रखो या तो फिर 7 रखो अगेन इसका जो smoothने से आपको कैसे रखना है वो देखो caps and corners जो यहाँ पर मैं हमेशा आपको बोलते रहता हूँ फिर 6 के लिए 7 पॉइंट और लाश्ट 9 के लिए 7 पॉइंट ताकि वह नमबर जो है वह हाईलाइट हो जाए इसके बाद हमें create करने है इसके घड़ी के जो काटे रहते है वह हम create करेंगे यह जो effect था यह देखो यह शायद आपको अभी पता चल गया रहेगा मैंने क्यू बनाया है तो छे तो थोड़ा सा उपर लेके ऐसे आप इसे थोड़ा सा स्केल भी कर सकते हो अगर ज़रुवत है तो या तो फिर जैसा है वैसे रख दो इसी के लिए मैंने वह create किया था ताकि वह एक लुक आ जाए एक ग्लास का लुक एक reflection जो रहता है shadow अंदर की तरफ गड़ी के वह आ जाए तो final अभी हम करेंगे गड़ी करना पड़ेगा एक छोटा circle मिडल में इसी circle को copy और control F करो जहाप एक circle रहाओ और outline को convert करो fill में मिडल में आपका जो circle है I think थोड़ा सा बढ़ा है इसे में थोड़ा alt and shift पकड़के इसे छोटा कर देता है ओके थोड़ा सा जूम एक बार घड़ी के काटे जो है वह अपना last step है लेकिन वह आपको बड़ी ध्यान से करना है line segment tool जहापे मैं select कर रहा हूँ और smart guides on है मेरा जो मुझे guide कर रहा है कि center कुन सा है यह देखो मैं mouse यह से लेकर यहापे दिखा रहा है वह center center से लेके मैं shift hold रखता हूँ और एक ऐसे line draw करता हूँ और उसको एक color भी दे देता हूँ black या तो फिर जैसे मैंने कहा था एक black नहीं तो थोड़ा सा dark gray color lighter version का वह यहापे line मेरा ready है लेकिन सिर्फ इतना line देके इसको पैदा नहीं है इसको थोड़ा सा modify करने का अभी इसे modify करने के लिए एक बहुत अच्छा tool है वो है width tool इसका lesson भी मैंने create किया है अब प्लीज देख लेना width tool के साथ इसे मैं यहाँ से bottom से expand करूंगा इसे यहाँ पर देखो इसका बहुत अच्छा घड़ी के काटी का effect आ गया है इसका thickness अगर थोड़ा ज्यादा लग रहे है आपको तो again इसको थोड़ा सा इसे modify कर सकते हैं अब है इसका जो काटे का जो कलर है पूड़ा समय एक स्टेप ज्यादा कर देता हूँ इसी घड़ी के काटे को मैं copy करता हूँ ctrl c ctrl f और अभी मैं क्या करूंगा rotate tool मैं select कर रहा हूँ यहाँ पर अभी ध्यान से देख लेना यहाँ पर मैं center पर just click कर रहा हूँ click करने के बाद मुझे और कोई tool अभी select करना है rotate tool ही चाहिए मुझे और उपर का इसका जो part है वो shift पकड़के ऐसे लता हूँ मैंने क्या क्या फिर से बता दो बड़ा जो काटा था अपना घड़ी का उसे में select किया और rotate tool select किया यहाँ पर मैंने एक click किया और फिर rotate tool से ही मैंने उसे rotate किया अब यह बहुत easy है shift hold रखे इसको थोड़ा सा इसा छोटा कर दो अगें हमें और एक line create करना है जो है seconds का जो काटा रहता है उसके लिए center से एक random ऐसे line यहाँ पर ऐसे create कर रहा हूँ और इसका point size जो है उमें रख देता हूँ 3 और यह जो middle circle है उसे में bring to front यहाँ पर लाता हूँ arrange में कुछ इस तरह से तो अपने पास अभी घडी ready है इसमें सब कुछ है इसका background है numbers है घडी के काटे है सारे seconds hours minutes के सब कुछ है इस अगर घडी के काटे को आपको अगर modify भी करना है तो again rotate tool पे करो और इसको पहले select object को फिर rotate tool select करो यहाँ पर simply आपको center पर यहाँ पर क्लिक करना है और यह point को ऐसे modify करना है कुछ इस तरह से तो गडी के timing में आपको कितना timing रखना है वह आपके उपर है यहाँ पर भी मैं simply ऐसे एगर drag करूँ तो मैं यह seconds का काटा भी ऐसे में move कर सकता हूँ यह अगर आप manually ऐसे move करोई directly तो इसमें क्या होगा कि इसका size कम या ज्यादा हो सकता है इसलिए मैं आपको कुलता हूँ कि rotate tool यूज करो और rotate tool से इस center में click करो और उसी rotate tool से आप इसका यहाँ पर ऐसा movement देदो तो perfectly वह rotate हो जाएगा यह था अपना आज का wall clock का lesson एक बार recall करते है इस wall clock को हम इसे presentation mode में यह बार देख लेते हैं कैसे दिख रहे हैं तो सबसे पहले हमने एक outer इसका जो ring है वो create किया इसके बाद यह जो light color का grey shadow है वो हमने create किया दो circles को लेके उसको divide करके half circle उसका निकाल दिया और half circle यहाँ पर रखाए तकि उसको एक shadow look आजाए इसके बाद हमने dash जो है जो minutes उसके वो सारे create के rotate tool के साथ double click करके 360 divided by 60 फिर उसके बाद हमने एक number लिया 12 अगें उसे भी rotate tool के साथ इसको 12 numbers हमने लिये 360 divided by 12 और फिर उसके बाद last में हमने एक circle बीच में ले लिये और घडी के जो काटे है वो final हमने कर दिये और घडी के काटों के लिए जो width increase किया है bottom से उसके रहे हमने use किया था width tool तो कुछ इस तरह से आपका बन गया है wall clock लेशन आपको पसंद आया हो तो please like, please share and do comment and please do subscribe अगर अपने subscribe नहीं किया है thank you for watching this video take care guys bye